तो दोस्तों आज की वीडियो में जो हम लेकर के आए हैं कि जैसे कि बहुत सारी जो मैं आप लोगों के लिए क्लास के एक एक करके सारे टॉपिक के वीडियो तो दे ही रहा हूँ, लेकिन अब मैं आपको एक एक करके टूल का भी वीडियो दूंगा। टूल का मतलब होता है कि जैसे मोबाइल फ़ोन के अंदर रिपेयरिंग करने के लिए जो छोटे छोटे जो टूल्स होते हैं, इन टूल को कैसे ठीक किया जाएगा। या मान लिया बबल रिमूवर नहीं काम कर रहा है, सेपरेटर मशीन नहीं काम कर रही है, हॉटगन मशीन ख़राब हो गई, उसके अंदर का एलिमेंट ख़राब हो गया, आयरन है, आयरन को चेक कैसे किया जाएगा। 1500-1500 2-2 हज़ार रुपए की आयरन आती ना, लोगों ख़राब हो गए फेंक देते हैं, लेकिन उनको चेक करने का तरीका नहीं पता। आज मैं आपको बताऊंगा कि इस बबल रिमूवर मशीन को हम लोग चेक कैसे करेंगे या बबल रिमूवर को रिपेयर कैसे करेंगे। ये हमारी जो बबल रिमूवर मशीन है, इस मशीन के अंदर प्रॉब्लम ये है कि इसके अंदर एयर प्रॉपर तरीके से नहीं बन रही है। ऐसा बहुत सारे लोगों के साथ में प्रॉब्लम आती है कि जब प्रॉपर एयर नहीं बनती तो काम्बो में पंचिंग करके जब इसके अंदर डालते हैं ना, तो उसके अंदर बबल्स रह जाते हैं। क्यों बबल रह जाते हैं? क्योंकि इसके अंदर एयर प्रॉपर नहीं बनती। क्या नहीं बनती, क्या कारण है, मैं आपको उसके बारे में आज आपको बताता हूँ। पूरा मशीन खोल के दिखाता हूँ, पूरा समझाता हूँ। सबसे पहली बात इसकी कमी को दिखा देता हूँ। ये हमने मशीन को ऑन किया। मशीन ऑन करने के बाद ये देखिए यहाँ से पावर ऑन हो जाता है। पावर ऑन होने के बाद हमको सिलेंडर ऑन करना है। मशीन का सिलेंडर अगर आप देखेंगे नीचे लगा हुआ है, ये नीचे सिलेंडर है जो चलता है। यहाँ पर बच्चे लोग डिस्प्ले काम्बो की रिपेयरिंग करते हैं। मशीन खराब हो जाते हैं तो भी हम लोग बच्चों को रिपेयर करना बताते हैं। पहले थोड़ा सा इसके अंदर एयर बन जाने दे, ताकि हम लोग जब टेस्टिंग करेंगे तो क्या प्रॉब्लम आएगी उस प्रॉब्लम को हम आपको समझा सकते हैं। दोस्तों जितनी भी सारी वीडियो मैं देता हूँ ये सारी इन्फॉर्मेशन वीडियो है। इन वीडियो के माध्यम से आप सीख सकते हैं, या आपके पास कोई भी ऐसी मशीन, कोई भी टूल है तो उसको आप यूज कर सकते हैं, रिपेयरिंग कर सकते हैं। तो ये हमारा बहुत छोटा सा बबल रिमूवर आता है, 10 से 15 हज़ार रुपए के बीच में मिल जाता है। इससे आप कोई भी मोबाइल फ़ोन में ग्लास, टच, OCA जितना भी सारा काम है, टूटा फूटा ग्लास को डैमेज को रिपेयर करना, टच को चेंज करना, जो भी सारा काम है, सब काम आप आराम से कर सकते हैं। और यहाँ पर जितने भी सारे जो लोग बच्चे लोग ट्रेनिंग के लिए आते हैं वो पूरा फुल्ली तरीके से पूरा प्रैक्टिकली सीख करके जाते हैं, पूरा दिन क्लास करते हैं। तो हमारा सिलेंडर के अंदर एयर भर गया है। कभी भी कोई भी ग्लास को जब पंच करना होता है तो पंच करते समय उसका जो बबल का जो प्रेशर होना चाहिए वो 80 से 90 के बीच में होना चाहिए।
80-90 का प्रेशर देते हैं। जैसे 80-90 का प्रेशर देते हैं तो प्रॉपर तरीके से उसमें पंचिंग होती है और एक भी बबल नहीं रहता। और अगर आप इसमें वही प्रेशर होता है जो आप लोग अपनी मोटरसाइकिल में हवा भराते हो, कहते हैं ना मोटरसाइकिल में जब हवा भराई जाती है तो सबके पास मोटरसाइकिल होगी, सब लोग हवा भराते हैं। उस हवा में जो पीछे का जो प्रेशर होता है वो 40 होता है, आगे का जो प्रेशर होता है वो 30 से 35 रखा जाता है। वही सेम प्रेशर इसमें भी होता है, लेकिन इसमें 80-90 होता है। 80-90 के प्रेशर के दबाव में जब काम्बो को डाला जाता है तब पंचिंग होती है। अब इस मशीन के बारे में हम लोग समझेंगे। देखिए हमारा पूरा 80-90 तक प्रेशर चला गया है। हमने मशीन को ऑन किया। ऑन करने के बाद देखिए जब इसको ऑन करेंगे यहाँ पर देखो इसके अंदर देखो कितना लीकेज हो रहा है। ये लीकेज का शिकायत है। अगर यहाँ पास में देखेंगे तो कितना सारा लीकेज हो रहा है। देखो ऐसी आवाज है, आवाज सुनाई दे रहा होगा तुमको। ये लीकेज होने की वजह से ही मशीन में ये प्रॉब्लम आ रही है कि मशीन में बबल प्रॉपर नहीं बन पा रहे। अगर आप देखेंगे तो इस समय पर इसका प्रेशर कम है। आप देख पा रहे हैं ना, इतना विस्लिंग साउंड है कि ऐसा लगता है मशीन फट जाएगा। देखिए हमने आपको दिखाया ऐसा प्रॉब्लम आता है, ऐसा सब बबल रिमूवर में प्रॉब्लम आता है। अब मैं इसको आपको रिपेयर करके, बना करके, ठीक करके आपको दिखाता हूँ। अभी मैं इसकी सीटी बंद करता हूँ। देखिए हम सब लोग सबसे पहले मशीन को खोलेंगे। मशीन खोलने के बाद इसके अंदर ऑलरेडी प्रेशर भरा हुआ है, तो हम लोग क्या करेंगे, सिलेंडर को ऑफ कर लेंगे। जब सिलेंडर को ऑफ कर लेंगे फिर हम लोग इसकी रबड़ को बाहर निकाल देंगे। वैसे इसमें प्रेशर अभी है, निकालेंगे तो फटाक से आवाज़ होती है। हम लोग इस मशीन को खोलेंगे। इस मशीन को कैसे खोलेंगे, मशीन में क्या क्या चीज़ें निकलती हैं, रिपेयर करते समय क्या क्या सावधानी रखनी है, और आप अपनी छोटी मोटी समस्याओं को अपने घर पे ही बना सकते हैं। अगर इस समस्या को कहीं दिखाने के लिए जाएंगे तो आपसे 1500, 1000, 1200 रिपेयरिंग करने का पैसा ले लेंगे। ये देखिए, ये इसकी रबड़ होती है। रबड़ कट जाती है, रबड़ ढीली हो जाती है, लूज हो जाती है, तो ऐसी प्रॉब्लम आती है। हम लोगों को मशीन खोलना है। अब हम लोग मशीन के जितने भी सारे स्क्रू हैं सारे स्क्रू खोलेंगे। वीडियो सभी बच्चों को प्रॉपर दिखाते रहिए ताकि हमारे जो बच्चे लोग हैं वो अगर ऐसी मशीन ख़राब हो जाती है तो उस मशीन को बना सकते हैं। मैं एक एक करके जितनी भी सारी मशीनें हैं सारी मशीनों को बनाने का वीडियो मैं आपको दूंगा। वीडियो के माध्यम से काफ़ी चीज़ों को सीख सकते हैं और ये आप ही लोगों के लिए एक डेमो क्लास भी है ताकि आप वीडियो के माध्यम से ये देख सकते हैं कि कैसे आपको ट्रेनिंग दिया जाता है, किस तरीके से आपको एक एक करके सभी चीज़ों के बारे में सिखाया जाता है।
ये हमने पूरा मशीन खोल दिया। मशीन खोलने के बाद ये पूरा बाहर निकल आएगा। अभी हमको ये भी खोलना पड़ेगा। सर वो प्लास दीजिए। ये देखिए, ये प्लास के माध्यम से जो स्क्रू हैं इसको भी हमको लोग खोलेंगे ऐसे। बहुत खतरनाक डेंजर टाइप का स्क्रू लगा हुआ है इसमें से। ये एमट्रंगल कंपनी का मशीन है। जितना भी सारा मशीन है सब लोहा प्लास्टिक का आता है, इलेक्ट्रॉनिक सर्किट होता है, सब बन जाता है। ऐसी कोई चीज़ नहीं जो ना बने। इस मशीन को हमने खोल दिया। मशीन खोलने के बाद कौन सा एयर का काम करता है, कौन सा बबल का काम करता है, मैं सब चीज़ पूरा एक एक करके समझाता हूँ, ताकि आपको कोई कमी आएगी तो आप उस चीज़ को सीधे सीधे चेंज कर सकते हैं। कितने रुपए का आता है ये भी बता देता हूँ। अभी हम लोगों को यहाँ का नट खोलना पड़ेगा। इस नट को खोलने के लिए एक अलग टाइप का एलाइनर आता है, इससे खुल जा रहा है तो आप इससे खोल सकते हैं, वरना आप एलाइनर से खोलेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहता है। इसके लिए छोटी छोटी एलेंकी आती हैं, लेकिन एक देसी स्क्रू ड्राइवर है, ये बड़े बड़े एलेंकियों को खोल देता है। ऐसे ही खोल दिया, ये ऐसे नीचे रहता है, ये वाला खुल गया। खुलने के बाद ये मशीन की पूरी ट्रे है। इस मशीन में वैक्यूम मोटर भी लगी है जो हवा बनाती है, जो पकड़ने का काम करती है। फिलहाल इसका वैक्यूम ख़राब हो चुका है। दूसरी बात क्या है कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है जो एयर लीकेज हो जा रही है वो हमको देखना है। ये एक छोटा सा डब्बा है, देखिए ये जो डब्बा है ये इसका एलिमेंट लगा है और ये तो कोई लूज नहीं है, ये प्रॉपर टाइट है। इसको थोड़ा सा हम लोग एक बार निकालते हैं।
ऐसे बाहर निकाल लेते हैं। ये थोड़ा लूज हो रहा है, इसको टाइट कर लेते हैं, मतलब घूमने के लिए लगा, कोई इसका खास लूज नहीं है। उसके बाद इसकी ये पावर की बटनें हैं, पावर का प्लग हटा देंगे, ये ध्यान रखेंगे। इसके अंदर बच्चे लोग जो होते हैं ना, सब लोग कटिंग करते हैं, तो देखिए कटिंग करते करते इसका मेन जो वैक्यूम का होता है, ये देखिए ये इतना बड़ा एयर का प्रेशर आता है। इस एयर प्रेशर को अगर आप कहीं से ले लेंगे, ये देखिए पूरा पिन टाइट है, ये डब्बा है, एक तरफ से पूरा बंद होता है, काम्बो इसके अंदर रखा जाता है। काम्बो रखने के बाद इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आती है, ये देखिए, ये देखिए ये कार्बन आ गया है। क्या आ गया है? कार्बन आ गया है। चिमटी सर दीजिए ज़रा। जब तक इसके अंदर कार्बन रहेगा ना, तो कार्बन रहने से क्या दिक्कत आएगी, इसमें प्रॉपर तरीके से वो बैठ नहीं पाएगा। तो हम लोग को क्या करना पड़ेगा, इस कार्बन को छुटाना पड़ेगा। अंदर से तो कोई ढूला नहीं दिख रहा है, ये देखिए कोई टूटा टाटा नहीं लग रहा है। तो हम लोग इसको पहले क्या करेंगे, साफ़ कर लेंगे, क्योंकि इसके माध्यम से हमारी एयर लीकेज हो रही है। कहीं से भी हल्का सा एयर लीकेज हो जाएगा तो एयर लीकेज होने से क्या होता है, प्रेशर नहीं होता। जैसे मोटरसाइकिल नहीं है, हल्का सा भी कांटा लग गया ना, पंचर हो गया ना, तो हम हवा भरा के खड़ी करोगे तो शाम को निकल जाएगी। क्यों निकल जाएगी? क्योंकि एयर क्या हो रही है, लीकेज हो रही है। और लीकेज का आइटम तो वैसे ही ख़राब होता है। ये देखिए ऐसा तब भी हो जाता है कि जैसे बहुत दिन अगर हम लोग मशीनों को यूज़ करते हैं, हम लोग सफाई नहीं करते, तो ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है। चलिए अंदर देख लिया, अंदर मशीन में कोई लूज तो नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पावर सप्लाई, इसका पावर सप्लाई है, ये इसका कनेक्टर लगा हुआ है, जो इसका पावर कोड है यहाँ से आता है, जो मशीन को कट मारता है। प्रॉपर तरीके से आप देखेंगे टाइट होना चाहिए। ये बटनें ऑन ऑफ करने का काम करती हैं, ये भी प्रॉपर तरीके से काम करनी चाहिए। कोई भी हमारा सर्किट लूज नहीं होना चाहिए, सर्किट लूज होगा तो अच्छी तरीके से काम नहीं करेगा। ये मीटर दिया हुआ है, इसको खोल के देख लेंगे, ये भी सारा सब कुछ सही है।
ये प्रॉपर चिपका हुआ है, यहाँ से एयर का पाइप आता है, इधर भी कोई चीज़ लूज नहीं है, तो लूज नहीं है तो फिर दिक्कत कहाँ है। हमने इसको लगा दिया। ये इसका प्रेशर मीटर लगा हुआ है। अगर प्रेशर मीटर कई बार बताना छोड़ देता है तो आप कोई दिक्कत नहीं, आप इसको ऐसे खोलिए, ये वॉल होता है, ये वॉल यहाँ से पूरा खुल जाता है, प्लास से आप खोल सकते हैं इसको, और ये प्रेशर मीटर अलग निकल जाता है। ये प्रेशर मीटर मार्केट में 150-200 रुपये का आता है। अगर ये प्रेशर मीटर ख़राब हो जाएगा तो इससे प्रॉब्लम ये आएगी कि आपका मशीन वो बताएगा नहीं कितना प्रेशर है, उसको बताएगा नहीं। तो ये प्रेशर मीटर को आप चेंज कर सकते हैं। ये मार्केट में 200-250 रुपये का मिलता है, आप ला सकते हैं आसानी के साथ में। अब देखिए हमने इसको प्रॉपर से फिट करना है। ये कोई सा ब्रश है तो ब्रश दीजिए ज़रा, ताकि मैं इसको अच्छे से क्लीनिंग कर सकूं। देखिए इसी को बोलते हैं मशीन को अच्छी तरीके से सर्विस करना। ये एल्यूमिनियम का होता है पूरा, काफ़ी वेटेड भी होता है। अब देखो इसमें अगर आप देखेंगे तो इसमें से ये रबड़ लगी होती है, ये देखिए ये इस तरीके के रबड़ को क्या करना होता है, हमको इसके अंदर सेट करना होता है। ये जब तक रबड़ अपने डॉट में, अपने पॉइंटों में प्रॉपर वे में नहीं बैठेगी तब तक समझ लीजिए बेहतर नहीं होने वाला है। ये जब रबड़ बैठ जाती है तो बैठने के बाद हमारे पास इसका देखो ऐसा हैंडल होता है। ये हैंडल क्या काम करता है, इसको ऐसे प्रेशराइज करता है, ऐसे प्रेशर करने के बाद ऐसे दब जाता है। अब इसके अंदर जब हवा भरी जाती है तो हवा में लीकेज नहीं होता। अगर आप चाहोगे तो यहाँ से फूंकोगे, देखो ये इसको बाहर फेंकेगा। अगर आप इसको बंद कर दोगे, जब यहाँ से फूंकोगे तो मतलब क्या होगा, आप इसमें फूंक नहीं पाओगे क्योंकि इसके अंदर प्रेशर जाएगा नहीं। अगर ये लीकेज होगा तो प्रेशर बाहर निकल जाएगा। लेकिन फ़िलहाल इसके अंदर बहुत हैवी प्रेशर होता है, तो हम लोग जो प्रॉपर चेक करेंगे प्रॉपर इसी से चेक कर पाएंगे। तो अभी तो हम लोगों ने इसको सेट कर दिया है। सेट करने के बाद अब हम लोग इसके अंदर एयर डालेंगे। एयर डालने के बाद फिर देखेंगे कि प्रेशर रुक रहा है कि नहीं रुक रहा है, इस चीज़ को वेरीफाई करेंगे। हमने इसको अच्छे से रबड़ को सेट कर लिया। इसके अंदर लीकेज हो जाता है, कोई रह जाता है, कण रह जाता है, तो ऐसी दिक्कत आती है। क्योंकि कई बार हम लोग काम्बो बनाते रहते हैं तो कोई टूटा टाटा कांच का टुकड़ा कुछ ऐसा चला गया, ऐसा फंस गया, तो भी ऐसी दिक्कत क्रिएट कर देता है। चलिए हम लोग इसको प्रॉपर तरीके से फिट करते हैं। इसको फिट करने के लिए दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, ये अपना पाइप जो है इसको फिर से ऐसे लगाया। पाइप को देख लीजिए, पाइप कहीं से फटा नहीं होना चाहिए, हल्का सा लीकेज नहीं होना चाहिए। देखिए ये पाइप अगर गौर से देखेंगे तो यहाँ से फटा हुआ है, है ना। जब पाइप यहाँ से फटा है तो पाइप में छेद भी होगा। ये देखिए, ये पाइप में छेद होने की वजह से क्या होता है, जैसे ही प्रेशर पड़ता है तो प्रेशर तो यहीं से निकल जाता है। देखिए क्या कमी है, कहते हैं ना छोटा सा लीकेज समझ लीजिए पूरी हवा को ढीली कर देता है। लीकेज आदमी कहीं काम का नहीं रहता। ठीक, ये देखो लीकेज मिल गया। अब हम लोग क्या करेंगे, इस लीकेज को काटेंगे। इसको कुछ नहीं, ऐसे काट दीजिए। ठीक, लीकेज कट गया।
फिर आपको इसको ऐसे अंदर इंसर्ट कर देना है। इंसर्ट हो गया। इंसर्ट होने के बाद फिर से इसको सेट करेंगे, जैसे खोला है वैसे ही पैक करेंगे दोस्तों। तो ऐसे लगा था ना, हाँ ऐसे लगा था। सभी लोग वीडियो को अच्छे से वॉच करते रहें और समझते रहें कैसे काम किया जा रहा है, कैसे बबल रिमूवर को ठीक किया गया। लीकेज की प्रॉब्लम थी जो बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी, जिससे काम वो प्रॉपर बन नहीं पाता, तो आप लोग उसको ठीक करेंगे। चलिए जो हमने खोला है तो आप लोग इसको थोड़ा साफ भी कर देते हैं। एक दिन के अंदर ये मशीन कम से कम नहीं तो 100 से 150 काम वो काटती है, बनाती है, पंचिंग करती है। क्योंकि इतने बच्चे लोग यहाँ पर रिपेयरिंग करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, इस मशीन को फिट करेंगे। कैसे फिट करेंगे? वैसे फिट करेंगे, जैसे खोला है वैसे फिट करेंगे। देखिए हम लोग इसको लगा दिया। लगा देने के बाद पहले तो इसके स्क्रू टाइट करेंगे। जो छोटा सा ये एक बबल रिमूवर है, इसको ऐसे कर देंगे ताकि ये फिट हो जाएगा। फिर हम आप लोग के सामने इसको टेस्टिंग करके बताते हैं। वीडियो लंबा हो जाएगा, थोड़ा सा अंत तक बने रहें, परेशान ना हो, धैर्य ना खोएं, कहीं दूर ना जाएं, वीडियो को पूरा देखें। अगर हम आपके लिए इतना मेहनत करते हैं तो तुम लोग भी देखने में थोड़ा सा मेहनत कर ही सकते हो। टाइट किया, इसको टाइट करने के बाद इसको प्रॉपर फिट किया। अब इसके स्क्रू को टाइट करेंगे, लगा दिया। जितने भी सारे स्क्रू हैं इनको प्रॉपर वे में टाइट कर लेंगे हम लोग। कोई भी मशीन अगर आपकी ख़राब है, अगर आप नहीं रिपेयर कर पा रहे हैं, कोई दिक्कत आ रही है, तो आप हमारे नीचे स्क्रीन पे दिए हुए पे फ़ोन कर सकते हैं और रिपेयरिंग करने की पूरी गाइडेंस ले सकते हैं। हमारे पास ऐसे सारी बहुत सारी मशीनों को ठीक करने के मैंने बहुत सारे वीडियो बने हुए हमारे चैनल पे। अगर हो सकता है गलती से अगर आपको वीडियो नहीं मिलता तो आप हमें कॉल करें, हमारे नंबर पर फ़ोन करें। कोई सामान नहीं मिलता, कोई पार्ट्स नहीं मिलता तो भी आप हमको फ़ोन कर सकते हैं। हम आपको हर चीज़ों के बारे में समझा देंगे, गाइडेंस बता देंगे, कौन सा सामान कहाँ से मिलता है उसका तरीका पूरा बता देंगे। नीचे पे स्क्रीन पे जो नंबर आ रहा है 6391711711, 6391211211, इसमें किसी भी नंबर पे आप फ़ोन कर सकते हैं। और अगर आप इसी तरीके से मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग की कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो भी आप संपर्क कर सकते हैं और मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग की पूरी कंप्लीट ट्रेनिंग ले सकते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में सीख सकते हैं। चलिए, हमने सारे स्क्रू इसके टाइट कर दिए, प्रॉपर तरीके से फिटिंग कर दिया। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, चेक करेंगे कि हमारा then result क्या होने वाला है। अब इंतज़ार है तो सिर्फ रिजल्ट का। चलिए, ये हमारा प्रॉपर फिट हो गया। प्रॉपर फिट होने के बाद आप लोग देखिए सब चीज़ें सेट हो गई। हम लोग क्या करेंगे, इसका ये लगाते हैं। इसमें भी देखिए, इसमें भी कोई लीकेज नहीं होना चाहिए।
अच्छे से टाइट करेंगे।
नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएगा। निर्मल मन के दर्पण में वह राम के दर्शन पाएगा। पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल जाएगा। निर्मल मन के दर्पण में वह राम के दर्शन पाएगा। पता नहीं किस रूप में आकर नारायण मिल।
किया। बंद करने के बाद मशीन को टेस्टिंग करेंगे। टेस्टिंग करने के बाद सबसे पहली बात, इसका जो प्रेशर वाला पाइप है उस प्रेशर वाले पाइप को हम लोग लगा देंगे। लगा देने के बाद फिर हम लोग इसका पावर कोड लगा लेंगे ऐसे। उसके बाद फिर हम लोग दोस्तों इसको चेक करेंगे कि इसमें वैक्यूम बन रही कि नहीं बन रही। ट्रे को आप अंदर रखेंगे, अंदर रख दिया, बंद किया। बंद करने के बाद सबसे पहली बात क्या करेंगे, हम लोग सिलेंडर में हम लोग हवा भर लेंगे। जब इसमें प्रेशर हो जाएगा, ये देखिए फिलहाल हमारी मशीन फाइनली ऑन हो गई है। ऑन होने के बाद पहले इसके अंदर प्रेशर भर जाएगा। आप देखेंगे वहाँ पर अंधेरा है। अब उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसको ऑन करेंगे। जैसे ऑन करेंगे तो इसके अंदर हवा आएगी। अच्छा, हवा इसमें अभी नहीं आ सकती क्योंकि हमने उसको प्रेशर को सीधा नहीं किया। जब हम उसको टाइट करेंगे तभी आएगी, जब आप पाइप के माध्यम से एयर आएगी। हम लोग इसको ऑन करेंगे, देखिए अब मशीन में देखिए प्रेशर बना हुआ है। अभी इसके अंदर यहाँ पर हल्का सा लीकेज हो रहा है। हम लोग रबड़ को एक बार पलटा कर लगाते हैं, फिर हम लोग इसको करते हैं, उसको हम लोग वॉल को करेंगे। अब इसमें फिलहाल लीकेज नहीं हो रहा है।